है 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 वेल्कम टो और चैनल सो आज जो हम करने जा रहे हैं अपने नई वाली कोब्र एंपी-40 जो है अभी मैंने लेवल वन कहीं रखा तो किस डपल रिलोड माइनस है एंड़ सिंगल डैमेज एंड़ सिंगल टो फायर अपोजिट में अपकी इंटरन डायमेंड या फिर गाइज अप जो है मेकैनिकल भी बोल सकते उसको तो वह एंपी-40 रहेगी तो गाइज काफी ओपी होने वाला गस्टम तो देखते कि क्या रहेगा तो पींग का इस्यों हो तो कोई बड़ी बात नहीं है हमें एंपी-40 चाहिए एंपी-40 हमें मिल जाएगी अभी स्टार्ट करते है अपना कस्टम तो तो गाइज क्या था मतलब सामने से क्यों आया यह वाइज अच्छी खासी लूट दे दिया भाई ने तो ऐसे डैमेज तो बहुत किया था चलते हैं आइस ओप तो अच्छा खासा दे देते हो एंपी-40 बार्ट बीट तो नहीं कर पाई बैट गाइज रेंज का फेक्टर है उसके नर्सिंगल रेज एडगाइज डबल डैमेज है तो डैमेज तो अच्छा खासा दे देते हो एंपी-40 बट क्या गरे इस मतलब जो ट्रैग उठाएगा वो जाएगा आपो जीट वाला मतलब तो जो ट्रैग उठाएगा बोत उना जाएगा पोसिबिल्टी यह वो भी चला जाए क्योंकि उसका ड्रेग उपर उठे और हैड ना लगे तो दूसरे वाला बोडी डैमेज से भी खत तो इतना भी रेज माइनस टेक्टर नहीं है इसके अंदर तो यह अपनी फोकर नहीं है कि जो इतनी दूर से भी ना मार पाए तो भाई साब ने मतलब रेज पले से तो क्या बतलब इतने ग्लोज में भी नहीं बार पाएगा तो एस ओवराल काफी अच्छी है सिंगल रिलो रिलोड ही माइनस है तो रिलोड दोनों का ही माइनस है इसका भी गैस डबल जो है रिलोड माइनस ऑविस से बात है लेवल बन की अभी थाउल यहीर है हमал मैं राई भी अधियर भी तो यहीज में वस्तार करने आप मैंस भी आप शेका रिलोड प्लेवारा थावराल था यहीं आप टूट रादी बद्सक्रादीएं मारी अटूट आपियाम झाद्सक्टेएं मारी यही निवर दोटेर रिलोड डेवरादी तरीके से बीट करते हुए सो गाइज बहुत ही मास्त एंपी फोटे गाइज एथर ने डायमेंड भी अपना कोब्रा चलेगा आधे एक साल तो चलेगा जब तक कोई डबल रेटो फायर नहीं आ जाता अबाइज बाइज का फेक्टर मैंटर करते हुए तो भाई साथ आजो तो गाइस देख सकते हो फेक डायमेज भी हो सकते है तो क्या ही हैड शोट उठाते गाइस ओपी सर्जी ओपी तो डबल डायमेज भाया बचके थोड़ा बहुत तेज हो रहा है वह भाई कब आ गया भाई क्या ही बोले सर्जी अभी पीछे से आया तो सर्जी ऐसे थोड़ना होता है तो आप यह मेरे को कमेंट शेक्शन में बताना की एंपी फोटी जो मेकैनिकल कितनी स्ट्रोंग है इसके कंपेरिजन में और रेट ओफायर सच्ची में मेरेटर करता या नहीं करता हूं अगर इसका अट्रिब्यूट होता है डबल रेट ओफायर एंड सिंगल डेमिज तो कैसी होती है तो बताना आपने विचार क्यों आपक आपको कस्टम कैसे लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना और आप यह बताना कि इतरना डायमेंड के कंपेरिजन में यह एंपी फोटी जिसका की लेवल बन है वह आपको कैसे लगी और यह डेफिनेटली बात है कि वह रेंज फेक्टर मेंटर करता है और अगर चैनल पे थैसनको सब्सक्राइब करना और इस सब्सक्राइब करने के बाद उपना क सिर्ट को लागा जो भी आप comment करोगे उस पर मैं work करता हूं तो वैज मिलते नेक्स प्रोड़ है उन तब देके लिए टाड़ा बाई गाईस